नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। Arvind Kejriwal इन दिनों ईडी के समन से काफी ज्यादा परेशान हैं। उन्हें पांच बार एजेंसी के सामने पेश होने के लिए समन भेजा जा चुका है, लेकिन वो अब तक पेश नहीं हुए। Aam Aadmi Party इस बीच विरोध प्रदर्शन भी कर रही है, लेकिन Arvind Kejriwal का कहना है कि उन्हें जितने समन भेजे जाएंगे उतने ही वो स्कूल बनवाएंगे। पर आज नहीं तो कल Kejriwal को ईडी के समन का जवाब देना होगा, जांच एजेंसी के पास पेश होना ही होगा। सत्रह तारीख तो Kejriwal के लिए काफी अहम है, क्योंकि सत्रह तारीख को Kejriwal को दिल्ली के rouse avenue court में पेश होना है। तो Kejriwal इन दिनों किस रणनीति पर काम कर रहे हैं, Aam Aadmi Party में आखिर क्या चल रहा है, बताएंगे आपको। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
क्या कुछ चल रहा है Kejriwal जी के दिमाग में?
देखिए, फोन पे वो रो रहा है अपने नेताओं को फोन कर करके, आ जाओ, तेरह तारीख को एक मीटिंग बुलाई है, लेकिन मैं उस पे आऊंगा। आज फिर ये भाषण दिया कि जितना भी समन दो, अब समन का समय खत्म हो गया, सत्रह तारीख को तुमको प्रस्तुत होना पड़ेगा। मैं स्कूल बनाऊंगा, हॉस्पिटल बनाऊंगा। भाई एहसान करोगे? सरकार का काम क्या होता है? सरकार का काम क्या होता है? राज्य सरकार का ये कि ये जिम्मेदारी है कि स्कूल ढंग का बने, हॉस्पिटल ढंग का बने, दवाई सही हो।
जी, हम्म,
ये सब तो हो नहीं रहा, ये सब तो हो नहीं रहा। दवाई फर्जी, टेस्ट फर्जी, हॉस्पिटल में घोटाला, शराब में घोटाला, बस में घोटाला, स्कूल में घोटाला, जल बोर्ड में घोटाला। भाई शर्म भी नहीं आती इन लोगों को इस तरह से पब्लिक में बोलने के लिए, और कोई पत्रकार उसको सवाल नहीं कर सकता।
मतलब क्या समझे कि Kejriwal ये कहना चाहते हैं कि जितने समन भेजोगे उतना घोटाला करूंगा?
भाई वही बात ही है। अभी तो rouse avenue court में जाना है सत्रह तारीख को, और उसको मालूम है कि गिरफ्तारी होगी, ये टल नहीं सकता। हमने कल बताया था कि किस तरीके से संजय सिंह और मनीष सिसोदिया के केस में दिल्ली हाईकोर्ट के द्वारा साफ-साफ लिखा गया कि ये जो Kejriwal कानून लेकर के आया था वो शराब माफिया को फायदा पहुंचाने के लिए, और इसलिए किसी का बेल नहीं हो रहा, किसी का भी बेल नहीं हो रहा। इतने आप सत्य हरिश्चंद्र होते तो साल भर से जेल में चक्की पीस रहे हो, बच के निकल आए होते, जजों को भी दया आ गई होती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब कह दिया कि तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए का घोटाला या प्राइमा फेसी नजर आ रहा है, तो फिर बचने की तो कोई उम्मीद नहीं है।
जी,
और ये लोगों को क्या गफलत दे रहा है? मैं स्कूल बनाता रहूँगा। अरे भाई तुम्हारा काम है, ये तुम्हारा काम है। ड्राइवर ये कहे कि देखिए हमें कुछ भी कहते रहो, मैं तो गाड़ी चलाऊँगा। अरे भाई तुमको उसी की सैलरी मिलती है। राज्य सरकार स्कूल नहीं बनाएगा तो कौन, कौन बनाएगा? बाहर से लोग आएँगे। लेकिन अभी चारों तरफ से घिर गया है, तो क्या कर रहा है ये? और ये कांग्रेस पार्टी वालों की मती मारी गई है, मती मारी गई, पता नहीं दिमाग घुटने में चला गया कांग्रेसियों की। घोषणा कर दिया इसने, असम में तीन, अभी और घोषणा होगा। तेरह तारीख को उसने मीटिंग बुलाई है।
क्यों बुलाई गई है वो मीटिंग?
Goa भी, Haryana भी, Gujarat भी, कर्नाटक भी, हर जगह वो उम्मीदवार की घोषणा करेगा तेरह तारीख को। और जो मैं कह रहा हूँ कि भाई रो रो करके फोन कर रहा है, किस लिए? कि सत्रह के बाद वो कभी भी गिरफ्तार हो सकता है। अब गिरफ्तार होगा तो दिल्ली में तो रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, या फिर भी माल तो बहुत ही लोगों ने कमा लिए हैं। भाड़े पे लोगों को लेकर के आएगा, जैसे रामलीला मैदान में भी उसने रैली की थी, पांच पांच सौ रुपए देकर के लोगों को इकट्ठा किया था, उसका भी खुलासा हो गया था। तो दिल्ली में प्रदर्शन हो जाएगा, पंजाब में सरकार है तो प्रदर्शन हो जाएगा, पंजाब वाले कुछ हिमाचल में भी चले जाएँगे। लेकिन Haryana में, गुजर, Gujarat में, राजस्थान में, Goa में, असम में तो कभी लोग खड़े नहीं हुए थे, तीन की घोषणा कर दी इसने। क्यों कर रहा है वो? इसलिए कि भाई मैं जेल जाऊँगा तो प्रोटेस्ट होना चाहिए, नेशनल लीडर हूँ, नेशनल पार्टी है, विश्व के सबसे पॉपुलर, सबसे कट्टर ईमानदार लीडर को जेल में डाला जाएगा, पब्लिक रिएक्शन नहीं होगा तो कितनी भद्द पिटेगी। मीडिया वालों को पैसे दे ही दिया हूँ, बीस पच्चीस लोग किसी नुक्कड़ पे खड़े कर दोगे, व्हाट्सएप पे वीडियो भेज दोगे Aam Aadmi Party के दफ्तर, और उस दफ्तर से हम भेज देंगे टेलीविजन चैनलों को, तो वो खबर चलेगी, वो गारंटी हमारी है। ये माहौल बनाने की कोशिश की भाई Kejriwal को जेल में डालते ही देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं, और वो इस जेल के जाने को भी किस तरीके से पॉलिटिकली यूटिलाइज कर सकता है, उसके फिराक में यही प्लान चल रहा है उसका। अब तो वहाँ भी कोई बेवकूफ थोड़े बैठे हुए हैं, वो बोल रहे हैं भाई हमको, हमको क्या मिलेगा, टिकट ले लो, लड़ लो, और कैंपेन के नाम पे तुमको हम पैसे भी देंगे। This is what is happening.
और ये लोग परेशान घूम रहे हैं। पिछली बार एक गोगोई खड़ा हुआ था, Aam Aadmi Party से उम्मीदवार था, माओइस्ट था, कांग्रेस पार्टी ने उसको जेल में डाल दिया था माओवाद के चक्कर में। इन लोगों ने लूड़ा लंगड़ा एक जो है वो बनाया गठबंधन, वो भी नाराज है। वो बोल रहा है कि बिना हम लोगों से पूछे हुए क्या गठबंधन बनाया, और किसको गठबंधन बना रहा है? ये एक्टिविस्ट किस्म के लोगों को, जो सौ दो सौ जो इकट्ठा करके लेके आ सकते हैं। तो अभी देखिएगा छत्तीसगढ़ में भी, मध्य प्रदेश में तेरह तारीख को वो अलग अलग राज्यों के उम्मीदवारों की घोषणा करेगा और सबको फोन करके कह रहा है कि अगर मैं जेल गया तो आंदोलन करना अपने अपने कंस्टिट्यूएंसी में, और वीडियो भेज देना, मैं वीडियो फिर चलवा दूंगा मीडिया में। लगना चाहिए कि Kejriwal को जेल में डालने से पूरा देश जो है वो आंदोलित हो गया है। ये उसका प्लान। अभी मैं आपको बता रहा हूं, अभी दिल्ली के अंदर में ये कांग्रेस पार्टी क्या कर रही है समझ में ना रहा, हाथ पर तोड़ लो, माथा खराब है, क्या है, क्या, पता ही नहीं चल रहा है कौन चला रहा है कांग्रेस पार्टी। पंजाब में आप अलग लड़ रहे हो और दिल्ली में जो है कांग्रेस पार्टी जो है निर्लज्ज की तरह उसको जो है चार सीट देने को ऑफर तैयार है। पिछली बार सेकंड पोजीशन पर रही कांग्रेस पार्टी, और कांग्रेस पार्टी को डिस्टर्ब करने के लिए ये Haryana में भी जा रहा है, ये Gujarat में भी जा रहा है, Goa में भी जा रहा है, कर्नाटक में भी जा रहा है, असम में भी चला गया, ये हर जगह जहां जहां कांग्रेस पार्टी, हिमाचल में भी जाएगा। वो डिस्टर्ब करने के लिए आप जो है वहां पहुंच गए। राहुल गांधी जहां जहां गए भारत जोड़ो यात्रा में, जहां जहां प्रॉब्लम हुआ वहीं वहीं टिकट दे दिया। जहां जहां राहुल गांधी पॉपुलर हुए वहीं वहीं टिकट दे दिया। जहां जहां कंट्रोवर्सी हुई, जहां जहां बवाल मचा वहीं पे टिकट दे दिया। और कांग्रेस पार्टी की तरफ से एक शब्द नहीं बाहर आ रहा है। और चतुर चालाक देखिए Kejriwal को, असम के उम्मीदवारों की घोषणा भी कर रहा है, कांग्रेस के खिलाफ ही लड़ेगा ना भाई, वहां बीजेपी से भी लड़ेगा, कांग्रेस से भी लड़ेगा, के खिलाफ ही लड़ेगा ना, कांग्रेस का ही वोट काटेगा। और ये बोल रहा है कि देखिए हमारा जो है वो हम गठबंधन में ही, इंडी गठबंधन में बिल्कुल शामिल हैं, गठबंधन से जरा सा भी हम हिलने डुलने वाले नहीं हैं। और उधर भुज में भी उम्मीदवार को खड़ा कर दिया। तो ये जो Kejriwal की राजनीति है ये राहुल गांधी के पल्ले नहीं पड़ने वाली। ये इतना चतुर है कि वो देखिए, Aam Aadmi Party को समझना है तो उसका बेसिक फॉर्मूला मैं आपको दे देता हूं। ये पार्टी Kejriwal का एक इन्फ्लेटेड ईगो है। वहां जो कुछ भी होगा, it is a party of Kejriwal, by Kejriwal and for Kejriwal. वहां तीसरा कुछ नहीं है। उसको क्या फर्क पड़ता है, पैसे की कमी है नहीं, क्या फर्क पड़ता है। मैं जेल गया तो देश भर में आंदोलन होना चाहिए। भाई मनीष सिसोदिया गया, संजय सिंह गया, कहीं आंदोलन हुआ नहीं हुआ। दिल्ली दिल्ली में इसने छोड़ दिया। ये उस समय ही प्लान कर लिया होगा। कभी मनीष सिसोदिया जेल में गया, पूरे देश भर में आंदोलन करवा देंगे तो बवाल मचेगा, कहीं मेरा कद छोटा ना हो जाए। अब जब वो जाएगा तो मनीष सिसोदिया माने राहुल गांधी से ज्यादा बड़ा प्रोटेस्ट जो है वो करवाना चाहता है, ताकि वो अपने आप को मोदी के बाद मेन कंटेंडर बनाने की कोशिश में है। तो ये Kejriwal की तारीफ भी है कि वो इतना माने उसका सिर जो है उखली में घुसा हुआ है, है ना, वो सांप के बिल में हाथ डाला हुआ है। ईडी जो है सांप है, कभी भी उसको डसेगी, लेकिन उसको भी ये एक पॉलिटिकल अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट करने में लगा हुआ है। And this is his strategy.
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो पांचवें समन के बाद भी जब Arvind Kejriwal 2 फरवरी को पेश नहीं हुए तो अगले दिन ईडी ने कोर्ट का रुख किया था। ईडी की अर्जी पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कहा कि शिकायत का संज्ञान लिया जा रहा है और 17 फरवरी को उन्हें पेश होने के लिए समन जारी किया जा रहा है। अब 17 तारीख को Kejriwal को कोर्ट में पेश होना ही होगा। अगर वो पेश नहीं होते हैं तो बड़ा एक्शन भी लिया जाएगा। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।